Welcome to my YouTube channel extra knowledge for education. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 11th क्लास की इंग्लिश बुक Hornbill का, जो कि नए सिलेबस के अंतर्गत है और एनसीईआरटी द्वारा ऑथराइज है। इसमें जो फर्स्ट चैप्टर है पोइट्री का, a photograph, जो कि Hornbill बुक में पोइट्री की फर्स्ट पोएम है, जो कि Hornbill बुक का first chapter the portrait of a lady के साथ दी गई है। इस पोएम का the portrait of a lady के साथ में देने का जो कारण है वो ये हो सकता है कि इन दोनों में जो थीम है वह लगभग सेम है, दोनों में इमोशनल थीम है, दोनों ही चैप्टर में सेंटिमेंटल इफेक्ट है। A photograph composed by Shirley Toulson, जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है कि एक पिक्चर पर आधारित है। पोएटेस के घर में उसकी माँ की एक तस्वीर लगी है जिसे पोएटस ने कार्डबोर्ड का नाम दिया है। कार्डबोर्ड क्या होता है? एक गत्ते का एक फ्रेम होता है, उस पर फोटो को पेस्ट कर दिया जाता है। उसी का इस पोएम में वर्णन किया गया है। पोएटस उस कार्डबोर्ड को देखकर अपने बचपन के दिन याद करती है कि किस तरह वह बचपन में अपनी माँ के साथ रहती थी, जो कि अब नहीं है, क्योंकि उनकी मदर की डेथ हो चुकी है। पोएटस इस तस्वीर को देखकर अपनी मदर को याद करके सोचती है कि उसकी माँ भी इस तस्वीर को देखकर कितनी खुश होती थी, क्योंकि जबकि वो तस्वीर है उसकी मदर की उम्र उस वर्ष, उस वक्त लगभग 12 वर्ष की रही होगी। पोएटस फोटोग्राफ के माध्यम से जीवन की जो तीन स्टेज हैं, childhood, youth and old age, उसके बारे में बताती है। फ्रेंड्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपको वीडियो लास्ट तक देखनी है और लास्ट तक देखिए, और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक व शेयर करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें व bell icon प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी प्रत्येक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। Now we start the poem. A photograph composed by Shirley Toulson.
इस पोएम का जो थीम है वो पोएटस अपनी मदर के ऊपर एक्सप्लेन करती है। The cardboard shows me how it was when two girl cousins went paddling. The cardboard, cardboard means photo, shows दिखाता है, मी मुझे, हाउ मीन्स कैसे, इट वाज यह था, व्हेन जब, टू गर्ल कजिन्स यानी दो चचेरी बहनें, वेंट गई, पैडलिंग, पैडलिंग कहते हैं जो समुद्र के बीच होते हैं उस पर चहलकदमी चपचपाहट करते हुए गाना। Each one holding one of my mother's hand. Poetess कहती है कि जबकि ये तस्वीर है तब उसकी माँ एक लड़की थी और उनकी दो चचेरी जो बहनें थीं उनकी माँ की उन्होंने बाहें पकड़ी हुई थी। As she the big girl some twelve years or so, और लगभग उनकी उम्र उस वर्ष उस वक्त बारह वर्ष या इसके आसपास की रही होगी। All three stood still to smile through their hair at the uncle with the camera, a sweet face. और वे तीनों स्टूड माने खड़ी, स्टिल स्थिर, टू स्माइल मुस्कुराते हुए, थ्रो दियर हेयर अपने बालों के बीच में से, यानी अपने बालों में से वे मुस्कुरा रही थी। My mother's that was before, sorry, at the uncle with the camera a sweet face. Writer कहती है कि मेरी माँ का चेहरा बहुत प्यारा था और उसके अंकल के पास जो है कैमरा था, वे कैमरे से उनके फ़ोटो ले रहे थे। My mother's that was before I बो आई वाज बोर्न, ये उस समय की बात है जब अभी मेरा जन्म भी नहीं हुआ था। Before I was born. And the sea which appears have changed less. Sea means समुद्र, विच अपीयर्स ऐसा लगता है, हैव चेंज लेस, जो बहुत कम बदला है। Wash their terribly transient feet. Washed means धोना, और वो धो रहा है दियर उनके, टेरिबली ट्रांसाइंट फीट अत्यधिक अल्पकालिक पैर धो रहा है। क्योंकि समुद्र में ऐसा होता है, जब जो समुद्र की आसपास का जो क्षेत्र है, बीच है, तो उन पे जो पैरों के निशान लग जाते हैं तो वे पानी के बहाव से उसके ऊपर आगे पीछे जाने से पानी के वे पैरों के निशान मिटते रहते हैं। Next, some twenty thirty years later, some means कुछ बीस तीस वर्ष बाद, she had laughed at the snapshot, she Betty and Dolly. लगभग बीस तीस वर्ष बाद वह फोटो देखकर हंसती थी, वह कहती थी बेटी को देखो, डोली को देखो। She had say and look how they dressed us for the beach. The sea holiday was her past, mine is her laughter, both worry with the laboured ease of loss. And look how they, look means देखना, हाउ दे, वो कहती थी कि उन दिनों जो dressed us for the beach, यानी समुद्र तट पर जब वे छुट्टी मनाने के लिए जाती थी तो कैसे कपड़े पहना करते थे। The sea holiday was her past, mine is her laughter. और समुद्र तट पर बिताई जो छुट्टी थी अब उनके लिए भी अतीत की बात बन गई थी। अर्थात मेरे व मेरी माँ के लिए ये बात अतीत की थी और उनकी हंसी भी अब अतीत की बात बन गई थी। Both worry with the laboured ease of loss, तथा इस क्षति पर हम दोनों मुश्किल से सामान्य दिखने का प्रयास करते थे, क्योंकि एक दूसरे से वे अपनी दुख भरी बातें छुपाने की कोशिश करती थी। Now she has been dead nearly as many years as that girl lived, and of this circumstance there is nothing to say at all. It's silence, silences. Now means अब she has been dead nearly as many years, यानी अब उसकी मृत्यु को उतने ही दिन, उतने ही वर्ष व्यतीत हो गए एज दैट गर्ल लिव्ड, यानी जितने वर्ष की वो लड़की जिंदा थी, यानी फोटो में उनकी उम्र उस वर्ष बारह तेरह वर्ष थी और अब उनकी मृत्यु को भी इतना ही समय लगभग हो गया था। एंड ऑफ दिस सर्कमस्टेंस, तथा इस घटना के विषय में और there is nothing to say at all, और कुछ कहने के लिए नहीं है और कुछ नहीं कहा जा सकता। इसलिए इट साइलेंस साइलेंसेज, इसकी चुप्पी, इसका चुप ही मुझे चुप कर देती है। Thanks for watching my video. Thank you.